नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त संदीब कुमार आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि हम अपने प्रग्राम में कोई भी वैलू इंपुट कराना चाहते हैं कोई भी अपने डेटा को इंपुट कराना चाहते हैं कीवोड से तो कैसे करेंगे तो इंपुट कराने क के लिए हमें एक function यूज़ करना होता है वो है scanner तो आए देखते हैं हम इस प्रग्राम में कैसे यूज़ करेंगे और इसका syntax क्या है तो सबसे पहले मैं open करूँगा और नेम दूगा कि इसे उपन कर लेते हैं और सबसे पहले आइए हम देख लेते हैं कि इसका syntax कैसे होगा कि इसके नफंशन का हम देखने जा रहे हैं कि इसे हम कैसे लिखेंगे लिखेंगे स्कैन अब अब बैकप फिर डवल इंटर काम में लिखेंगे कि पार्मेट प्रेसिफायर अब अब लिखते हैं एड्रेस ओपरेटर और अब ये पले अब तो इस तरह से हम अपने प्रग्राम में से यूज करेंगे पहले हम पहले हम लिखते हैं फॉर्मेट स्पैसिफायर अब फिर कॉमा फिर इसके बाद यहां पर यूज कि या जाता है क्या कहते है एड्रेस अप्रेटर को और विएरिबल ने जो भी हमने बनाया होगा आइए हम अपने प्रोग्राम में देख लेते हैं कि इसका हम कैसे लिखें तो हम अपने प्रोग्राम लिखने जा रहे हैं तो हमारा प्रोग्राम कहां से स्टार्ट होता है वाइड में लिखने जाते हैं वाइड में वाइड में वाइड में फंक्शन बनाया है कि हमने इसे कर अब वेरियबल हमने बना लिया है एक नाम का तो इसे लाइन एंड कर देते हैं और हम इसमें चलिए एक और फंक्शन यूज कर लेते हैं वे स्क्रिंट का तकी हमारी स्क्रिंट क्लियर हो सके और और यूसरा कोई आउटफूट ना देखें तो हमस्वा मि अगर इसकी यूज किया है दो इसमें हम पता होगा यह एक ऺीव लगाते हैं है को उसको estim प्रोग्राम में यूंज करते हैं तो वह कौन सी होती है व्हिंई ब इंक्लूट कर लेते हैं कि हम अपने प्रोग्राम जब एक्जिक्यूट कराएंगे तो सबसे पहले अगर कोई यूजर इसे चलाएगा तो कैसे समझेगा कि हमें एक वैलू इंपुट करनी है तो पहले हम एक मैसेज प्रेंट करा देते हैं तो प्रेंट करने के लिए हम मैं फंक्शन यूज़ कर रहा हूं प्रेंट आप तो मान लीचे मैं यहां लिखने जा रहा हूं इंपुट अ कि नियुव कि मैरिक बैलो कि इसे बन कर देता हूं अब ठीक है अमने इसके अनफ फंक्शन लगाने चाहरा हूं कि जो जब यह प्रेंट हो जायेगा लाइन जब जैसी प्रेंट होगी अब मैं एक चाहता हूं कि कोई कीवर्ड से एक इंपुट प्रेश कह जाया है ठीक है तो इसीलिए मैं इसके नाफ कर रहा हूं इसको इंटीजर कर वो फॉर्मेट स्पैसिफार होता है वह होता है परसंटी बनाया उसके पाथ हम करते हैं एड्रस ओप्रेटर का यूज इसके राग वैरियेबल हमने क्या बना है अब हम क्या कर चाहते हैं कि जो हमने वैलू दी है वह वैलू हम देख भी सके कि क्या कहते हैं कि क्या प्रेंट हुआ है प्रेंट है तुम अब क्या प्रिंट कराऊंगा वैलू और एक कि यहां पर हम करा देंगे एक्सटी का भी है तो यहां पर मैं आप देख सकते होगे जब मैं प्रोग्राम को कंपाइल करता हूं फिर रून कराता हूं तो हमारी स्क्रीन चली जाती है वह प्रोग्राम रन-तो हो जाता है लेकिए उसका अट्षोट आपिछए नहीं एक फंक्शन यूज करने वाले हैं इसका यूज मैं आपको बाद में भी बताऊंगा कि यह कैसा प्रोग्राम है और इसे हम क्यों यूज करते हैं अभी तो मैं इसे ताकि हम अपना आउटपुट देख पाएं इसलिए कर रहे हैं कि मैंने इसे यूज किया है अपने प्रोग्राम में और इसका है कि है कि हैडर फाइल जो होता है वह भी कॉन्य डॉट एच होता है तो कॉन्य डॉट तो पहले से लगा हुआ है लेकिन हमने प्रेंट फंक्शन यूज किया है तो उसके लिए हमें अपने प्रोग्राम में std.h लगाना पड़ेगा कि हमने print function यूज किया है तो हम यह लगा देते हैं अब इसके बाद हमारा program बनके तयार है और मैं इस main function को बन करते हूं तो हमारा program बनके तयार है अब इसे हम compile कर देते हैं अब इसे हम run कर आ रहे हैं अब यह मेरे से एक value मांग रहा है कि आप एक input निमेरिक value मैंने मान लीजे 5 दे रहा 5 देने के बाद जैसे ही मैंने यह इंटर किया आपके सामने आ गया कि value of x क्या है 5 अब मेरा program run कैसे हुआ मैं आपको बता देता हूं सबसे पहले यहां पर मैंने एक इंटीजर बनाया फिर clear screen हो गई इसके बाद एक मैंने आपको जब प्रोग्राम रन कर आके दिखाया तो उसमें लिखा था इंपुट है निमेरिक वैलू तो मैंने जब यह दिया उसके बाद हमारा यह फंक्शन चला कौन सा क्या बोलने लगा कि एक एक ऐसी वैलू दीजिए इंटीजर टाइप की एक वैलू उसमें दीजिए जब मैंने इंपुट कराई तो वहां पर 5 वैलू क्या हो गई जाके तो पर एकस की जगह जो हमने बैरियेवल भनाया था एकस की जगह 5 चला गया जब मैंने कहा कि मुझे की वैलू प्रीट करो तो वहां एक्सक्योट हुआ तो आपने देखा इस कैनल के यूज हमने अपने अपने प्रोग्राम में कैसे किया तो आसा करता हूं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा और मैं आपके लिए इसी तरह अच्छे वीडियो लाता रहूंगा आप मेरा वीडियो से जोड़े रहें मेरे वीडियो देखते रहें मेरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद